वेलकम बैं गाइस तो अब हम देखते हैं कुड़ फूर्स इस राउंड 716 का क्वेश्चन ये तो पहले मैं क्वेश्चन बताता हूं क्वेश्चन ये कि हमें एक एरे दीवी है एंड लेंद्स की और हमें क्या करना है उसमें से सब्सीक्वेंस हैड करनी है किती भी लेंद्स की हो सकती ही सब्सीक्वेंस और हमें बताना है कि हम ऐसा कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं और उस सब्सीक्वेंस में जित्ते भी éléments है हुग पर्फेक्ट स्क्वेर नहीं होना चीए तो इसका simply मतलब ये भी कह सकता हूं कोई भी एक single element select कर लो जो कि perfect square नहीं है तो भी हमारा काम हो गया है ना मतलब क्योंकि अगर माल लोगी perfect square है और उन दो number को multiply करोगे तो तो ऐसे भी perfect square ही बनेगा और एक perfect square है और एक non perfect square है उनको multiply करोगे तो तो perfect square नहीं बनेगा और ऐसे case में तो अभी मैंने बोला कि single element जो है जो कि perfect square नहीं है वो खुद भी तो मालब एक sub sequence है तो वो ही answer हो गया तो मालब हम सीधा कह सकते हैं कि अगर वैसा मिला तो ही answer होगा अगर नहीं मिला तो answer ही नहीं होगा नहीं मिला इसका मतलब क्या है कि सारे square वाले number है perfect square और perfect square into perfect square भी एक perfect square होगा तो कोई मतलब ही नहीं है इसका मतलब कोई भी एक ढूंड़ो ऐसा जो कि perfect square नहीं है तो हमें हमारा sub sequence मिल गया तो हम yes print कर देंगे बढ़ना हम no print कर देंगे simple है इसमें मतलब जादा कुछ logic ही नहीं तो अपन सीधा code ही देख लेता है हाँ तो मैं code समझाता हूँ solve यहाँ पर number of test cases लिए और हर बार मैं solve function को run कर रहा हूँ solve कुछ नहीं मतलब systematic way से लिखने के लिए मैं use करता हूँ आप लोगों को समझ में भी आसानी से आएगा तो जैसे मैंने input ले लिया फिर array का input ले लिया फिर उसके बाद मैंने यह square root निकाल लिया आप function भी use कर सकते हो बाकी मैंने simple तरीके से भी निकाल के देख लिया कि भाई सारे jj's multiply करता जा रहा हूँ मैं हर number का देखता रहा हूँ किसी भी number का square अगर हमारे number से AI से बड़ा आया या बरावर आया तो मैं break कर दूँगा फिर मैं देख लूँगा अगर बरावर नहीं है तो मैं कह दूँगा कि एक flag है उसको one set कर दूँगा यहाँ पर मैंने flag one set किया है यहाँ पर तो flag यहाँ फ्लैग पी जो है फ्लैग है पी को one कर दिया तो अगर पी one है तो इसका वादलब कोई number ऐसा हमने डूँड लिया है जो कि perfect square नहीं है तो हमें क्या output करना है yes पर अगर पी zero ही है जो already initial value थी इसका मलब ही है कि हम बिना perfect square वाद number find ही नहीं कर पाए तो फिर हम क्या output कर देंगे no का output कर देंगे वरना हम क्या output कर देंगे yes so that's it guys thank you very much